हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे clear skin cream के बारे में। इस क्रीम की पूरी जानकारी दूंगी, इसका प्रयोग किन कारणों से किया जाता है, आप इसे कब प्रयोग कर सकते हैं, किस तरह से यह आपको स्किन बेनिफिट्स देती है, इसके क्या sideeffects हैं, फ़ायदे नुकसान सारी जानकारी दूंगी। वीडियो पूरा ज़रूर देखें। बात करते हैं इस क्रीम की, तो ये एक मेडिकेटेड क्रीम है जिसका प्रयोग किया जाता है स्किन संबंधित समस्याओं को दूर करने के लिए। जैसे आपकी स्किन में किसी भी प्रकार का मेलाज्मा, पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट है, उसे दूर करने के लिए प्रयोग किया जाता है। प्राइस की अगर बात करें तो ये काफ़ी अफोर्डेबल क्रीम है। इस क्रीम के लिए लगेंगे आपको एक सौ उनसठ रुपये, जिसे आप किसी भी नज़दीकी मेडिकल स्टोर से ख़रीद सकते हैं या फिर आप इसे ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। की बात करें तो इसमें है हाइड्रोक्विनोन, मोमिटासोन, ट्रेटिनोइन और इसे अल्केम लेबोरेटरीज नामक कंपनी बनाती है। अब बात करते हैं ये क्रीम कैसे वर्क करता है स्किन पे। तो बता दूं, हाइड्रोक्विनोन, मोमिटासोन और ट्रेटिनोइन तीनों ही मेडिसिन कॉम्पोजिशन है जिसका प्रयोग किया जाता है डार्क स्पॉट को ख़त्म करने के लिए। इसके अलावा मिलाज्मा है, वह झाइयाँ है, पिंपल्स है या चेहरे पर जो दाग हो चुकी है वो उसे ख़त्म करती है। इसके साथ साथ मेलानिन प्रोडक्शन को भी ये कम करता है। मेलानिन का काम होता है स्किन को डार्क बनाना, यानी जिस चेहरे में मेलानिन का प्रोडक्शन अधिक होता है वो चेहरा अधिक काला दिखाई देता है। तो ये क्रीम मेलानिन प्रोडक्शन को कम करता है, जिससे आपकी स्किन गोरी दिखाई देती है और साफ़ सुथरी दिखाई देती है। कुछ ही दिन प्रयोग करने से आपको इसका ज़बरदस्त फ़ायदा मिलने वाला है। आपकी स्किन बिल्कुल बेदाग, गोरी और सुंदर हो जाएगी। फ़ायदे के साथ साथ sideeffects की बात करें तो इसमें कुछ sideeffects भी हो सकती है, जैसे इसमें आपको स्किन इरिटेशन हो सकता है, इसके अलावा स्वेलिंग हो सकती है और हल्की सी जलन हो सकती है चेहरे में, धूप में जाने के बाद चेहरा लाल हो सकता है। इस तरह के कुछ sideeffects देखे जाते हैं। अगर आपको इस तरह का कोई भी sideeffects नज़र आता है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। कुछ ही सप्ताहों में यह आपकी स्किन में विजिबल रिजल्ट देगी और आपकी स्किन को बहुत जल्दी ही रिकवर करने में मदद करेगी। ये एक काफ़ी अफोर्डेबल क्रीम है जिसका प्राइस काफ़ी कम है और क्रीम की अपेक्षा, इसलिए इसका प्रयोग बहुत ज़्यादा किया जाता है स्किन ट्रीटमेंट में। इस क्रीम का प्रयोग आप लगातार नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये एक स्टीरॉयड क्रीम है। आप इसे कुछ समय के लिए प्रयोग कर सकते हैं एज ए मेडिसिन। जब आपकी समस्या दूर हो जाए तो आप इसे लगाना बंद कर दें और इसे कभी भी एक फेयरनेस क्रीम की तरह लगातार प्रयोग नहीं करना है। अगर आप भी अपने फेस के लिए एक अच्छी क्रीम ढूंढ रहे हैं जो आपको विजिबल रिजल्ट दे कुछ ही सप्ताहों में, तो इस क्रीम का प्रयोग करें और अपना बेस्ट रिजल्ट पाएँ। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको आगे भी मिलता रहे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।